जै हिंद वंदे मात्रम दोस्तो स्वागा थे आप सबी लोगों का आज के 32 सेशन में कैसे दोस्तो उम्मित करता हूं बहुत है अच्छे होंगे और अपने एक जाम की तैयारी बहुत है अच्छे से कर रहे होंगे तो चले दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं तो देख सकते हैं दोस्तो आज का पहला क्वेश्चन क्वेश्चन देखिए हाल ही में भारत और कीज देश के बीच बीच बीसवा दी परच्छी नाव से नाव भ्यास वरुन 2022 सुरू हुआ कौन से देश के बीच में हुआ है दोस्तो फटा पट अपना अंसर टिक करें जी दोस्तो अगर आप आपसा ने के साथ जा रहे तो आपका अंसर विल्कुल राइट है फ्रांस इंपोर्टेन एकसरसाईज है दोस्तो यहां से क्रेशन पूछे जाते है ठीक है यहां पे फ्रांस नाम आया है तो आपको याद रखना है फ्रांस की राजधानी पूछा जाता है तो कौन से दोस्तो पैरिस ठीक है दोस्तो पैरिस आप सभी लोग जानते जहां पे एफिल आवर है ठीक है अगर राष्ट पति के बारे में पूछा जाता है तो आपको नाम याद रखना है इमैनुवाल मेक्रो ठीक है राजधानी कौन सा है पैरिस और राष्ट पति कौन सा है इमैनुवाल मेक्रो अगला कोश्यन देखिए हाल ही में प्रमोस सावन ने लगतार दूसरी बार गोवा के मुख्यमंदी पत की सपत किस दिन को ली कौन से दिन है दोस्तों यहां पर आप्षन दिये हुए 28 मार्च है 29 मार्च है 30 मार्च है या फिर 30 मार्च है जली से अपना अंसर दीजे जी दोस्तों अगर आप आप्षन के साथ जा रहे तो आपका अंसर बिल्कुल राइट है 28 मार्च यहां पर आप नाम देखिए दोस्तों प्रमोस सावन ठीक है यह दो बार हो चुक है मुख्यमंत्री अगर पार्टी पूछा जाता है तो आपको याद रखना है दोस्तों भी जेपी ठीक है भारती जनता पार आईपेल से सम्बंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं अभी आईपेल जैसे ही समाप्त होगा इसके बारे में हम सेप्रेट वीडियो अपलोड कर देंगे अगर आप 2021 का देखना चाहते हैं तो मैंने कंप्लेट डीटेल से वीडियो अपलोड किया है उपर आई बटन में दे दूंगा वहां से जाकर देख सकते हैं जी दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए ड्रेंड ब्राव कौन से टीम से खिलते हैं सी एसके चैन्ने सूपर किंग ठीक है दोस्तों यहाँ पर आप लोग कंफ्यूज नहीं होंगे दोस्तों यहाँ पर सिक् के तरफ से खिलते हैं अगर इंटरनेशनल में बोला जाए तो वे स्टेंडिस के खिला रही है ठीक है अगला कुश्चन देखिए चौथे नंबर का जल सकती अभियान कैज दरेंड कैम्पियन 2022 का सुभारम निम्न में से किस ने किया किसके द्वारक किया गया है दोस्तों य लामनात कोविन अगला कुश्चन देखिए विश्व स्वास्त दिवास वर्ल्ड हेल टडे हर वर्स कीस दिन मनाया जाता है कौन से दिन मनाया जाता है दोस्तों जल्ली से अपना अंसर दीजे जी दोस्तों अगर आप आप संडी के साथ जा रहे तो आपका अंसर बिलकुल राइट है सेवन अप्रेल अभी जेस्ट हमने सेवन अप्रेल को विश्व सासत दिवस मनाया है ठीक है दिवस से संबंदित क्वेश्चन पुछे जाते हैं दोस्तों दिवस संबंदित हम सेपरेट टूड अपलोट कर देंगे अगला कुष्चन देखिए भारत और निम्नमेसिक कीज देश के बीच हाल ही में एक आर्थिक सायोग और वैपार समझोते पर हस्ताक्षर हुआ है एम्यू साइन किया जाता है ठीक है दोस्तों कौन से देश के बीच हुआ है यह आपको बताना है यहाँ पर आप्सन दिये हुए है फ्रांस है जपान है अ और यहाँ पे रास्टपति नहीं होता है प्रधानमंति के बारे में पूआ जाता है प्रधानमंती कौन है दोस्तों इस काट प्रस न किल्जया रहे दोस्तों बसक्रिष्य करे के वैसनो संप्रदाय के प्रतिपादक श्री वल्लभाचार्य पैदा हुए कहां फिर वह अथा साथियो यहां पिर आप्सन दिये हुए है पाली में, रामगर में, भोरम देव में, चंपरन में या फिर अमभीकापूर में इन में से कौन सा आप्सन से हैं दोस्तो अपना राइट आंसर टिक करें जी दोस्तो इस क्विश्चन का राइट आंसर हो जाएगा D चंपरन में बढ़ते अगले क्विश्चन के त restorब साथवे नंबर क्विश्चन देखिए इस राज्य के निम्न लिखित में से किस सितार वादक ने लंदन इस्तित हाउस आप कामन्स में आयोजीत कारेकरम में सितार वादन किया था कौन थे दोस्तों यहां पर आप्शन दिये हुए हैं अपना राइट आंसर टिक करें स्वतंत्र भारत के प्रथम कानून मंत्री कौन थे आप्शन है वल्लब भाई पटेल डाक्टर बी आरम बेटकर पंडित जवाहला नहरू या फिर मौलाना अब्दूल कलाम अजाद इन में से कौन प्रथम कानून मंत्री थे यह आपको बताना है जी दोस्तो अगर आप आप्शन बी के साथ जा रहे तो आपका अंसर बिल्कुल राइट है डाक्टर बी आरम बेटकर आपका अगला क्वेश्चन है भारती सविधान के अंतरगत संग और राज्यों के बीच की सक्कियों का विभाजन किसकी प्रेनना पराधारित है अमेरि सविधान सभा के सदर से नहीं थे ओप्शन है के मुनसी डाक्टर राजन प्रसाद महात्मा गांधी अब्दूल कलाम अजाद बेसिक क्वेश्चन है बट इंपोर्टन क्वेश्चन है जी दोस्तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी महात्मा गांधी बढ़त है दोस्तों अपना राइट आंसर ठीक करें जी दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सी गरियाबन कमारं ज Dareאני् लond जाती के लोग बड़ी संक्या में घरियाबन में रहते हैं ठीक है दोस्तों के लिगार दोस्तों भड़ते है अगले क् temporary स्वेश्चन की त्र विवेसर के बारे में पूछा जाता है तो आपको याद होना चीए उस बार भी पहला आया था ठीक है अगला कुश्यन 36 गर प्रदेश का पहला पक्षी महुश्वा को आजन कब से कर रही है यहाँ पे पहला दिया गया है ठीक है दोस्तों किसी भी कुश्यन में पहला या सौर प्रथम लगता है तो कुश्यन अपने आपने एमपोर्टेन हो जाता है तो यहाँ पर आप्शन दिये हुए है कौन सा फ्रकार का क्वेश्थन सहीं हो जाएगा जिदूस्तों इस question कराइट हूंसर हुजएगा C 21 जन्वरी अगला questionbrav medical college का नाम करन किसके नाम पर क्या गया किसके नाम पर किया गया किसके नाम पर किया गया द१ुस्तों यहां पर दिये हुए हैं इन में से कौन सा आप्सन सहीं हो जाएगा जी दोस्तों इस question का right answer हो जाएगा सी स्वर्गी भी साहुद आसमान अगला question एक question important है इस प्रकार के question पुछे जाते हैं चावर्ग का उचारण स्थान है आप पे टिकल कर सकते हैं एक बाद बोल के देख सकते हैं ठीक है आप्सन दिये हुए हैं अपना right answer टिक करें जी दोस्तों इस question का right answer हो जाएगा ए दालू नेस question दो स्वर्ग के मेल से होने वाले विगार को कहते हैं बेसिक question है बाद important question है इसकुल टाइम से इसे आप पढ़ते आ रहे हैं अपना right answer टिक करें जी दोस्तों अगर आप आप आपसन B के साथ जा रहे हैं तो आपका answer बिलकुल रहे हैं स्वर्ग संधी संस्क्रित के मुल सब्द जो हिंदी भासा में प्रचलित हैं वे कहलाते हैं क्या कहलाते हैं दोस्तों अपना right answer टिक करें जी दोस्तों इस question का right answer हो जाएगा C तस्थम सब्द जी दोस्तों इस question का right answer हो जाएगा E जवाहला नहरू की दोरा अगला question देखिए बिलाजपूर में दिये गए अपने ओजस्वी भासन से राजद्रो हेतु ग्रिपतार होने वाले कभी थें कौन थे दोस्तों यहाँ पर option दिये हुए जल्ली सपना answer टिक करें वीडियो पसंद आ रहे हैं दोस्तों तो वीडियो को एक लाइक करें अगर चैनल पर आपने हैं तो चैनल को डेफिनेटली सब्क्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेयर करें जी साथ है उस question का right answer हो जाएगा D माखन लाल चतुरवेदी विधान परिशत को समाप्त करने वाला आखरी राज्य कौन है कौन सा है दोस्तों आपसन दिये हुए है उडिसा है तमिल नाडू है आंदर परदेश है या फिर पक्षिम बंगाल है इनमें से कौन सा आपसन सही हो जाएगा जल्ले से अपना answer टिक करें जी दोस्तों बहुंस सारे लोग सी आपसन कमेंड कर रहे है जी कुछी लोग जा रहे है बी आपसन के साथ कौन सा आपसन सही हो जाएगा जी सांतियों इस question का right answer हो जाएगा बी तमिल नाडू ठीके दोस्तों देखे यहां पे आप लोग confused नहीं होंगे आखरी राज्य तमि प्रयोग किया इनके द्वारा किया गया था दोस्तों इस question को मैंने पूल किया था तो बहुंस सारे लोग confused थे जल्ली से अपना आंसर टिक करें जी दोस्तों अगर आप आपसन बी के साथ जा रहे तो आपका अंसर बिल्कुल राइट है धल्पत राम राव नेस्ट क्वेस् से पुराना समाने सिक्षा का विश्विद्याला है कौन से दोस्तों यहां पर option दिये हुए हैं जल्ली से अपना आंसर टिक करें जी दोस्तों इस question का राइट आंसर हो जाएगा ए वंडित रवी संकर विश्विद्याला राइपूर ठीके दोस्तों 1964 में स्थापना हुआ थ जल्ली से टिक करें जी दोस्तों इस question का राइट आंसर हो जाएगा ए साल आप लोग को याद रखने दोस्तों बस्तर को साल वनों का दीप कहा जाता है इल्यार है बढ़ते अगले question के तरफ 36 गड़ राज्य में सबसे बड़ा भूमी गट यांतिक कोईला खान है कौन सा है दोस्तों यहाँ पर option दिये हुए है जल्ली से अपना आंसर टिक करें जी दोस्तों अगर आप option D के साथ जा रहे तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है मुकुन घाट मुकुन घाट कहाँ प अपना आंसर टिक करें कौन सा अपसन सही हो जाएगा जी दोस्तों अगर आप option D के साथ जा रहे तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है जैसे दीती ने अगला question भारत में गुलाम वांस का संस्तापक कौन था तो यहाँ पर option दिये हुए है दोस्तों इन में से कौन सा option सही ह यह आप लोग को detail से comment करना है वीडियो के regarding कोई भी question है या doubt है तो आप हमें comment कर सकते हैं आपका comment का इंतिजार रहेगा तो आज का वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं next वीडियो में जब तक खुश रहे दूसरों को भी खुश रखें जैहिन